ये प्रशांसा सिर्फ आप नहीं कर रहे हैं ये प्रशांसा सचिन पाइलेट ने भी आज तक के पंचायत में मंच पर बैट कर किया हाला कि तमाम अन्य मुद्दों पर वो एक के बाद एक आक्रमण कर रहे थे वसुंद्रा राजे पर लेकिन उन्होंने कहा कि एक ऐसी चीज ह के साथ कथित रूप से उनके होने के बावजूद उनको हिलाने की हिम्मत नहीं कर सकता है इसा कुछ नहीं है कॉंग्रिस की सरकार बनेगी कॉंग्रिस को बहुमत मिलेगा मुझे विश्वास है और अभी तो पोस्तिल बैलिट के पर लोगों के बीच में युवास है यह तो रुजान आ रहे हैं इसमें सई रुजान तो बारा बजे के बादी आप आप है लेकिन सर जिस तरीका महौल एं लोग कह रहे हैं कि हर जगपे आपकी कार करता ही हर जगत ज़सन की तयारी में जुटे हुए तो कहीं ने कहीं आप युवाओं में, गाउं में, किसान में, मजदूर में, व्यापारी में सभी लोग दुखी हैं इस तो कॉंग्रेस पार्टी है, राहूल गांधी है, और कॉंग्रेस पार्टी को बहुमत मिलेगा, तो मुख्यमत्ती का चैन हो जाएगा अब यह तो सरकार बनाने का मौका आएगा, तो चैन जल्दी हो जाएगा MP में कॉंग्रेस की सरकार बनेगी, यह दिगविजय सिंग कहते हुए आपको सुनाई दे रहे हैं तो देखिए अभी सुबा के 9 बजने वाले हैं और अभी सेही दावेदारी और दाव और उमीद सब कुछ साफ सुनाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है यह MP में भी 47 पर कॉंग्रेस आगे है, 5 का फासला है फिलाल मद्यप्रदेश में और नीचे देखिए, नीचे राजस्तान पर नजर रखिए तो एक कॉंग्रेस को सपष्ट बढ़त मिलती हुई रुजानों के मुताबिक अभी नतीजे नहीं है वक्त लगेगा रुजानों को नतीजों में तबदील होने में राजस्तान में चुनावी रुजान, 100 के पार 111 सीटों पर रुजान आचुके है, उनमें से 65 पर कॉंग्रेस पार्टी अगर आगे है तो 43 पर बीजेपी है 111 सीटों के अनुमान आचुके है राजस्तान में और इधर मद्यप्रदेश में आप देख रहे हैं नवासी, अभी सेंचरी वहाँ पर नहीं लगी है लेकिन 4851, 4851 यह देखे मद्यप्रदेश पर रखे नजर 51 सीटों पर अब कॉंग्रिस पार्टी आगे निकल गई है राजस्तान में कॉंग्रिस 65 सीटों पर आगे है और भारते जर्टा पार्टी 43 पर एक क्लिया माजिन है उधर 51, 48 और 36 गड़ देखे 36 गड़ पर कॉंग्रिस पार्टी 24 सीटों पर अगे है तो 18 सीटों पर BJP है, TRS क्लीन उदर आगे बढ़ती हुई 22 पर और 18 पर कॉंग्रेस, लेकिन ये देखिए नजर, आप रखिए मध्यप्रदेश पर और राजस्थान पर तो आपको सपष दिखाई देखा, एक काटे की टक्कर मध्यप्रदेश और 36 गण में दिखाई दे रही है, लेकिन राजस्थान में वही, यानि कॉंग्रेस को ख्लियर माजिन, रुज़ानों के मुदाबिक दिखाई दे रहा है, कॉंग्रेस पार्टी से हमारे साथ नेता जुड़े हैं, उनसे हम बात चीत करेंगे, प्रमोजी हैं क्या हमारे साथ अब? हाँ, मैं एक बात कहके अपनी खत्म कर लोगा, देखे अभी आपी कहां से बात आई थी, बात आई थी कि ये बैलेट पेपर ज्यादा तर जगों पे भाजपा के पक्स में जाते थे, ये बात आई थी, मेरे खालते से शेकरवाई ने कही थी, मैं आप से एक चीज़ कहना च काउंटिंग है, उसमें भी कांग्रेस आगे है, जो जहां से बात मैंने शुरू की थी, कि जनता का मन भाजपा के खलाब बना हुआ है, वो इस परगाम से सामने आ रहा है, वो चाहे किसान हो, चाहे नौजवान हो, चाहे पड़ा लिका सरकारी नौक्री में हो, चाहे सेना म असपस्ट हो रहा है कि भारती जनता पार्टी के खिलाब जनता का गुस्सा है, जो सामने आ रहा है, चीक है, जवाब दीजे शानवास जी, लोगों का गुस्सा बीजेपी के खिलाफ, बावन पच्पन मद्यप्रदेश, तरतालिस पाईसट राजस्तान, जिस तरह की स्थि है, मैंने आप से कहा कि प्रमोत तेवारी जी बहुत सिनियर लीडर है, और पोस्टल बैलिट को भी रुजहान को वो बता रहे हैं कि उनके अगर शुरुआत ऐसी हैं, और रिफरेंस शेखर जी का दे रहे हैं, लेकिन मैं मानता हूं कि आप ये देखें, अगर इसी प्रदेश में भी भारती जनता पाटी और इसमें कांटे का मकाबला है, लेकिन मैं मानता हूं जब वो गिंती शुरू होगी, तो उसमें हमारी इस्थिती और अच्छी होगी, शुरुआत में मैं पहले भी दूद का जला चाच भी फुक फुक कर पीता है, मैं आज कांटिं के दिने शुरुआत में ऐसा दावा ना सुनना चाहता हूं ना मैं करना चाहता हूं, क्योंकि जब तक पूरी कांटिंग 10 से 11 के बीच में ही अवाज इस्तिती थोड़ी अस्पर्ट होने लगे, आज क्या क्या कह रही है, आपको क्या पता, आज आपकी मद्धम होती उने फ्हे ने में